हिमाचल दिवस के मौके पर चंडीगढ़ में भी रंगारंग कार्यक्रम आयोजित किए गए। अखिल भारतीय प्रवासी हिमाचली संयुक्त मोर्चा की ओर से हिमाचल दिवस को लेकर चंडीगढ़ शहर में दो दिवसीय कार्यक्रम का आज से आगाज हुआ। पहली बार करवाए जा रहे कार्यक्रम में देश भर में अलग-अलग राज्य में बसे हिमाचली इकट्ठा हुए। दो दिवसीय कार्यक्रम में श्री भागवत कथा, ज्ञान यज्ञ प्रवचन के साथ-साथ हिमाचली संस्कृति को लेकर कार्यक्रम करवाए जा रहे हैं। अखिल भारतीय प्रवासी हिमाचली नाटक प्रांत के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने बताया कि हिमाचली लोगों को उनकी संस्कृति और पृष्ठभूमि से जोड़े रखने के साथ-साथ देश भर में बसे हिमाचली लोगों की समस्याओं को साझा करने के लिए ये प्रोग्राम तय किया गया।
पंद्रह अप्रैल है और पंद्रह अप्रैल में हम हिमाचल दिवस मनाने के लिए, यह इतिहास में पहली बार है कि आ, हम लोग सारे हिमाचल के जो लोग देश के अलग अलग राज्यों में रहते हैं, हमने चंडीगढ़ में सब लोगों ने संयुक्त रूप में अखिल भारतीय प्रवासी हिमाचली संयुक्त मोर्चा के नेतृत्व में हमने यहाँ आज ये कार्यक्रम रखा है। हिमाचल दिवस हम लोग मना रहे हैं। हिमाचली धाम, हिमाचली कल्चर है, उसका हम आयोजन हमने किया हुआ है। और साथ ही जो हमारे लोग हिमाचल के अलग अलग राज्यों में अलग अलग क्षेत्र में रहते हैं, जिन्होंने कोई सामाजिक क्षेत्र में या अन्य क्षेत्र में जो महत्वपूर्ण कार्य किए हैं, उन लोगों को आज हम शान हिमाचल अवार्ड भी देने जा रहे हैं।
आपकी कोई इस दौरान, क्योंकि कई तरह की दिक्कत अलग अलग समाज की रहती है, इस तरह की आपकी भी कोई दिक्कत है जो हिमाचल सरकार से हो या आने वाले समय में आप उठाने जा रहे हो?
देखिए, हमारा जो कार्यक्रम जो हमने रखा था ये दो दिवसीय, इसमें भागवत का भी हमने कार्यक्रम रखा था और इस कार्यक्रम में हमारे जो मुख्य अतिथि हैं वो हिमाचल प्रदेश से हमारी पिंडी दर्शन की माता नैना तुंगा देवी जी हैं, वो यहाँ आई हैं, उन्होंने हमें पिंडी दर्शन दिए हैं। इसका उद्देश्य हमारा एक ही था कि जो लोग हम हिमाचल प्रदेश के लोग बाहर रहते हैं, बाहर जो हम लोग रहते हैं, बाहर रहने रहते हुए 2018 में हिमाचल सरकार ने हमारे जो बच्चे हैं उनको मेडिकल शिक्षा में जो राज्य का पचासी प्रतिशत कोटा होता है वो प्रतिबंध किया हुआ है। हमने सरकार के समक्ष अपनी मांग रखी है, अपनी बात रखी है और सरकार से आग्रह किया है कि जो लोग बाहर रहते हैं उन बच्चों को अपने जन्मभूमि में पचासी प्रतिशत जो राज्य कोटा है उसको जो प्रतिबंध किया है वो प्रतिबंध बहाल होना चाहिए। हमने माननीय मुख्यमंत्री जी से बारह बार मुलाकात की है, उनको अपना ज्ञापन सौंपा है, रिमाइंडर सौंपा है और उनसे हमने आग्रह किया है। उन्होंने हमसे वादा किया है कि इस विषय में कमेटी बनाएंगे और इस विषय को उन्होंने अभी फिलहाल जो हमारे हिमाचल सरकार के मुख्य सचिव हैं उनके समक्ष भेजा हुआ है और हम उम्मीद करते हैं।